Hello friends, welcome to my TET classes. Friends, आज हम पढ़ेंगे पृथ्वी और हमारा जीवन, जो Class 8 की बुक है, और इसमें हम जो पढ़ने वाले वो पार्ट दो है, कृषि एवं सिंचाई। फ्रेंड्स, जो सामाजिक विषय का एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए ये टॉपिक काफी अच्छा है, क्योंकि उनके विषय में कृषि है और सिंचाई भी लगभग उसी में आ जाता है। तो ऐसी कंडीशन में ये टॉपिक उन लोगों के लिए काफी अच्छा होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो और देखते हैं कृषि एवं सिंचाई। वैसे काफी चीजें ऐसी हैं जो आप जानते हैं, कृषि है, कृषि से बहुत सारी प्रॉब्लम्स बनती हैं। इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए समय समय पर सरकारों ने भी बहुत सारे प्रयास किए हैं, तो इन प्रयासों को थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है कि बहुत से प्रॉब्लम्स आती हैं, कृषि समस्याएं, तो उन समस्याओं को निपटारे के लिए बहुत सी नीतियां बनाई गई। इसमें आपका दिया है भारत सरकार की कृषि नीति बनाई गई। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय हमारे देश में कृषि की बहुत ही दयनीय स्थिति, क्योंकि आप जानते हैं कि हरित क्रांति के थ्रू ही हमारे देश में जो खाद्यान्न आत्मनिर्भरता प्राप्त हुई। तो क्या है, उत्पादन बहुत कम होता था जब उस आजाद हुआ देश, तो देश के सभी लोगों को भोजन की आवश्यकता को पूरा कठिन काम था। इस परिस्थिति में देश के सामने कई समस्याएं थी, जैसे अनाज का उत्पादन बढ़ाना तथा बुरे समय के लिए अनाज का भंडारण करना, गरीब किसानों और मजदूरों को जीवन यापन के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध कराना। सरकार ने इन समस्याओं को हल करने के लिए विभिन्न प्रयास किए। वो एक समय था जब खाने के लिए नहीं हो पाता था, खेतों में इतनी उत्पत्ति नहीं हो पाती थी कि सबका भरण पोषण हो सके। तो वहां पे सरकार ने बहुत सारी नीतियां अपनाई। यहाँ पे देखिए एक पॉइंट में दिया गया है बॉक्स में, इसे भी देख लेते हैं। राष्ट्रीय कृषि नीति अपनाई गई। तो राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा जो की थी जुलाई 2000 में हुई थी। तो यहाँ पे दिया कि यह नीति अत्यंत व्यापक तथा कृषि के विविध पहलुओं से संबंधित थी, जैसे कौन कौन से वो पहलू थे, ग्रामीण आधारभूत संरचना को सशक्त बनाना, मजबूत बनाना था, और खेती से जुड़े व्यवसाय को बढ़ावा देना, रोजगार अवसरों का ग्रामीण क्षेत्रों में सृजन, किसानों और खेतीहर मजदूरों तथा उनके परिवारों के लिए उचित जीवन स्तर प्राप्ति की व्यवस्था करना, वर्तमान चुनौतियों का सामना करना, ये उस कृषि नीति के अंतर्गत रखा गया था। तो जब हमारा देश आजाद हुआ तो आपने देखा कितनी प्रॉब्लम हुई थी। तो सबसे पहले वहां पे क्या गया, तो सबसे पहले वहां पे एक जमींदारी प्रथा चल रही थी, उस जमींदारी प्रथा को समाप्त किया गया। जमींदारी प्रथा क्या थी, किसान की भूमि होती थी लेकिन जमींदार उस पर बाहुबली के रूप में बैठे रहते थे और आधे से अधिक जो पैदा होती थी उसे ले लेते और उसका थोड़ा भाग सिर्फ किसानों को मिल पाता था, जिसकी वजह से किसानों की दयनीय स्थिति बनी रहती थी। तो क्या किया गया, सरकार ने इस जमींदारी प्रथा को समाप्त किया, जिसकी जमीन थी उसे उसके नाम से कर दिया गया और जिसके कारण से किसान में उत्पादन की वृद्धि हुई। तो ये तो हुई जमींदारी प्रथा। इसी रूप में देखिए कुछ और पॉइंट दिए हैं।
कृषक को अपने व्यवसाय से संबंधित कठिनाइयों से निपटने में सरकार ने निम्नलिखित व्यवस्थाएं भी की। जमींदारी प्रथा जब समाप्त हुई तो कुछ व्यवस्थाएं भी जरूरी होगी, क्योंकि जो अभी तक अशक्त थे अब वो उन्हें बीज बीज खेतों में जोतने के लिए हल वगैरह सब कुछ चाहिए था। ऐसे कंडीशन में वो क्या करते, तो पैदावार की उचित दर के लिए सभी अनाजों फसलों की खरीद की न्यूनतम दर निश्चित कर दिया। वो इतने अनाज पैदा हुए तो उसे बेचे गए तो उसके लिए एक समर्थन मूल्य बना दिया गया। अगला पॉइंट है, खरीद बेच हेतु मंडियों और विपणन केंद्रों की स्थापना की गई। आने जाने के लिए छोटे बड़े मार्गों को बनाया और साथ में खाद्य संरक्षण के लिए गोदाम और शीतघरों की भी स्थापना की गई। ये उसी समय किए गए थे काम। अगला पॉइंट यहाँ पे आएगा चकबंदी। देखिए चकबंदी क्या है? चकबंदी है जब किसान के छोटे आप समय समय के साथ जब बंटवारा होता चला जाता तो खेतों की जो जोत है वो क्रम से छोटी होती चली जाती, लेकिन अब इन छोटे जोतों पर जुताई करना बहुत मुश्किल काम था। तो क्या चकबंदी के थ्रू इन चार जगह जो छोटे छोटे जोत थे इनको एक जगह करके एक बड़ा चक के रूप में कर दिया गया और यही कहलाया चकबंदी। यहाँ भी इसको देख लेते हैं। छोटे छोटे टुकड़ों में बिखरे खेतों में सही ढंग से खेती नहीं की जा सकती, साथ ही लागत की ज्यादा लग, लागत भी ज्यादा लगती, इसलिए चकबंदी द्वारा किसानों की दूर बिखरी जोतों को एक चक के रूप में बदल दिया गया और इसी की ही नाम दिया गया चकबंदी। फिर ये देखिए अब यहाँ पे आपका ये भी समाप्त हुआ। अब आ गया हमारा सिंचाई। बहुत ज्यादा आपको नहीं पढ़ना, पर हल्के में पढ़ना है, लेकिन कुछ पॉइंट्स में है जहां से आपके एक से लेकर दो तीन क्वेश्चन तक बन सकते हैं। क्या आप कभी अपने घर में गमलों के पौधों को पानी डालते देखा और यही देखा भी होगा कि इसी तरह से खेतों में सिंचाई की भी जरूरत पड़ती है। और यहाँ पे एक भारत का नक्शा दिया गया जिसमें दिखाया गया है कि देखिए कहाँ पे किस तरह की सिंचाई होती है। आप देख रहे हैं कि जो ग्रीन कलर में है, ग्रीन कलर के जो यहाँ पे नहरों से ज्यादातर सिंचाई सिंचाई होती है। और जो येलो कलर, येलो कलर तो पूरा है, लेकिन जो डार्क येलो आप यहाँ पे देख रहे हैं, जो डार्क येलो है यहाँ पे तालाबों के थ्रू खेतों की सिंचाई होती है। और जो रेड कलर में आप देख रहे हैं यहाँ पे कुओं, नलकूपों यानी कि जो ट्यूबवेल्स वगैरह होते हैं उनके माध्यम से यहाँ पे सिंचाई होती है। लेकिन आप तो कहेंगे सब जगह हमारे क्षेत्रों में भी ऐसा तो, लेकिन ऐसा है कि जहाँ पे जिन चीजों की चीजों की मात्रा अधिक होती है, प्रयोग ज्यादा होता है, वहां पे उसको इस तरह से दिखाया गया है, वरना सभी चीजों का प्रयोग लगभग सभी जगह पे हो रहा है। खासतौर से जो नहरें हैं वो सब जगह नहीं मिलती, लेकिन आपके जो कुएं और तालाब ही आपके सब जगह मिलेंगे। फिर थोड़ी चीजें हैं जो बच्चों के लिए हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको एक ग्राफ दिखाया गया, पाई ग्राफ है। यहाँ पे दिखाया गया कि हमारे भारतवर्ष में जो सबसे ज्यादा सिंचाई हो रही है वो 58.7 यानी कि लगभग 60 परसेंट के करीब सिंचाई किससे हो रही है, तो कुओं और नलकूपों के माध्यम या ट्यूबवेल पंप वगैरह जो है उनके माध्यम से हो रही है। और देखते हैं तो 4.7 परसेंट जो है वो तालाबों से और अन्य में आपका 5 परसेंट आ रहा है लगभग, वो अन्य से नहरों से, ग्रीन वाला जो आप पोर्शन देख रहे हैं कि 31 परसेंट आपका नहरों से सिंचाई हो रही है। आगे देखिए, ये बॉक्स में दिया है, पानी की कमी से भूजल का स्तर नीचे चला जाता है। पानी का तेज बहाव रोकने के लिए वृक्ष लगाना आवश्यक है। ऐसे पॉइंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। भूजल स्तर को ऊंचा उठाने के लिए वर्षा का पानी गड्ढों या तालाब में एकत्र करना, इससे भूजल का पुनर्भरण होता है। देखिए प्रश्न कहाँ से, यहाँ से एक प्रश्न अभी हाल ही में आया था इस वाले पॉइंट से। गांव में वर्षा के पानी को रोकने का कार्यक्रम स्वजल धारा के अंतर्गत सरकार एवं ग्राम पंचायतों के सहयोग से किया जाता है। और ये प्रक्रिया क्या कह लेती है, ये प्रक्रिया वर्षा जल संचय यानी कि वाटर रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहलाता है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्या वर्षा के जल को एकत्रित करते हैं तो ये क्या कहलाता है आपका वर्षा जल संचयन कहलाता है। ये पॉइंट यहाँ से एग्जाम में प्रश्न आ चुका है और आने के चांस हैं, क्योंकि देखिए जिस तरह से हम इस वक्त समस्याओं को झेल रहे हैं उस तरह से अगर आगे चल के इस तरह के प्रश्न न पूछे तो शायद हमारे लिए एक बेवकूफी भरा पॉइंट होगा कि हम इन चीजों को इग्नोर कर रहे हैं। आगे चलिए, आगे दिखा है सिंचाई। देखिए दिया, पहले हम जानते हैं कि चेरापूंजी में सबसे अधिक वर्षा होती थी, लेकिन अब नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि वहां पे इतने वनों की कटाई हो गई जिसके कारण से वहां पे वर्षा नहीं होती, और वर्षा न होने के कारण वहां का जो जल स्तर है वो भी बहुत नीचे गिर गया है। आगे दिया है कि आजकल जो सिंचाई हो रही, हमें पानी हर जगह सेव करना है, तो ऐसी कंडीशन में सिंचाई के थ्रू भी पानी को सेव करना है। तो यहाँ पे दिया आजकल जो सिंचाई हो रही है पानी को बचाने के लेकर, तो वहाँ पे ड्रिप विधि यूज जाती है, यानी कि टपक विधि, और दूसरी है स्प्रिंकल यानी कि छिड़काव विधि। ड्रिप विधि कहाँ यूज होती है? बागवानी फसलों में ड्रिप विधि यूज होती है, जहाँ पे हम पेड़ों को एक क्रम से लगाते हैं। तो यहाँ पे ड्रिप विधि यूज होती है, वहाँ पे पानी क्या होता है, पानी को बूंद बूंद पेड़ों के पास गिराया जाता है। और दूसरा है स्प्रिंकल विधि। स्प्रिंकल विधि है जो खाद्यान्न फसलों में प्रयोग किया जाता है, जहाँ पे हम बीजों को बिखेर के बोते हैं, जैसे गेहूं, मटर इत्यादि फसलें हैं, तो यहाँ पे स्प्रिंकल पद्धति द्वारा सिंचाई की जाती है। फिर दिया है कि सिंचाई पद्धति में सिंचाई में पानी का कम खर्च हो इसलिए और अच्छी फसल हो इसलिए इन दोनों विधियों का प्रयोग किया जाता है। फिर देखिए आपका आता है हरित क्रांति। वर्ष उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ के मध्य में हरित क्रांति प्रारंभ हुई थी। और मैं बता दूं आपको, हरित क्रांति हमेशा पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत रखी गई थी और इसी से हमारे देश में अन्नोत्पादन में वृद्धि होती और देश आत्मनिर्भर हुआ था। और क्या है कि इसमें क्रांतिकारी परिवर्तन, इस कार्यक्रम के उद्देश्य थे अच्छे बीज, खाद, सिंचाई तथा आधुनिक यंत्रों के प्रयोग द्वारा कृषि उपज में तीव्र गति से वृद्धि करना था। इसे ही हरित क्रांति कहा, यानी कि इन चीजों को प्रयोग से जो विकास हुआ खेतों में उसे ही हरित क्रांति का नाम दिया गया। अब आगे देखिए हरित क्रांति में थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं बॉक्स में। उस वक्त की बात है, अब अभी हम रासायनिक खादों का प्रयोग करें इस पर रोक लगाया जाता है, लेकिन उस वक्त था कि रासायनिक खादों का प्रयोग कर गेहूं फसल उत्पादन में वृद्धि हो ताकि देश आत्मनिर्भर बने। तो यहाँ पे इसका ये पॉइंट देखिए, रासायनिक कीटनाशक उर्वरकों के प्रयोग से पैदावार बढ़ी है, लेकिन इसका प्रभाव लंबे समय तक बना रहता है। भोजन चक्र में जिस प्राणी द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है यह रसायन उसको प्रभावित करता है। डीडीटी का प्रयोग चारे के माध्यम से गाय तक, फिर उस गाय के दूध के माध्यम से पीने वाले प्राणी तक पहुंच जाता है, जिससे इसमें से कुछ रसायन ऐसे हैं जो घातक बीमारियों को जन्म देते हैं, जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमताओं को कम करते हैं तथा मिट्टी और जल स्रोत को प्रदूषित करते हैं। यानी कि ये हमारे लिए कितने हरित क्रांति के थ्रू इनका विकास तो जरूर किया, लेकिन हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफी हानिकारक है। आगे दिया हरित क्रांति की कुछ मुख्य बातें यहाँ पे दी गई हैं। इसमें है अधिक उपज के लिए सुधरे हुए अच्छे बीजों का प्रयोग उस वक्त किया था। तो वहां पे देखिए, यहाँ से आप जो अगर प्रश्न बनता है वो आपसे एक किस्म का नाम देकर पूछेगा, ये गेहूं का है या धान का है या मक्के का। तो यहाँ पे दो चीजों की धान किस्में दी गई है, एक तो गेहूं की और दूसरी धान की। तो यहाँ पे गेहूं की जो उन्नत किस्म है उसको देखिए, सरवती, सोनारा, कल्याण, सोना, हीरा, ये क्या है आपके गेहूं के उन्नत प्रजाति हैं जो उस वक्त यूज की जा रही थी। और धान की उन्नत किस्मों को हम देखें तो I R, Taichung, पैंसठ जया, पद्मा, पंकज, जमुना, साबरमती किस्में ये धान की उस वक्त ही उन्नत किस्में हैं। फिर आगे दिया है कि रासायनिक खादों जैसे ammonium sulphate, urea, super phosphate, potassium sulphate, di ammonia phosphate तथा पोटेशियम नाइट्रेट का विकास का उपयोग किया गया खेतों के विकास के लिए। आगे दिया है कि जैविक खाद का भी भरपूर प्रयोग किया गया। तो जैविक खाद में दिया है कि जैविक खाद का उत्पादन बढ़ाया, जैसे कंपोस्ट की खाद, हरी खाद जिससे सनई ढैंचा को सड़ाया जाता है और नीम की खली आदि खादों का प्रयोग किया। फिर दिया है बॉक्स में दिया है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, खेती के लिए जैविक खाद सर्वोत्तम खाद होती है, ये एक बॉक्स के रूप में बताया जा रहा है। फिर आगे दिया है कि रासायनिक कीटनाशक दवाओं का प्रयोग करना, फसलों की सिंचाई के लिए नलकूप, नहर तथा तालाब आदि का कार्य किया गया, ये उस समय की बात चल रही है। कृषि यंत्र जैसे ट्रैक्टर, थ्रेशर आदि का प्रयोग करना, इन सब के प्रयोग द्वारा उत्पादन बढ़ाने का प्रयास ही हरित क्रांति है। ठीक है, ये देखिए आपका यहाँ पे टॉपिक समाप्त हो जाता है। फिर ये प्रश्न अभ्यास जो शायद हमारे लिए नहीं है, बच्चों के लिए है। यहाँ से हमें के लिए जो इम्पोर्टेंट बनता है वो दूसरा है। यहाँ पे जो कुछ उन्नत किस्मों के नाम दिए गए हैं, आपको छांटना है कि कौन सा गेहूं है, कौन सा चावल, और यही प्रश्न आपके एग्जाम में भी आ सकता है। एक किस्म का नाम देगा और पूछा जाएगा ये गेहूं की किस्म है या फिर चावल की, या मतलब दो ऑप्शन और रहेंगे उसी में। तो देखिए पहले आपका दिया है कि सरवती, सोनारा, आई तार, चंग, पैंसठ, कल्याण, पद्मा, पंकज, सोना, जमुना, रमी, हीरा। तो इसमें हमने अभी सिर्फ दो ही चीजों के देखे थे, एक तो गेहूं का, दूसरे चावल का। तो ध्यान दीजिएगा, मैं बता रही हूँ, गेहूं, गेहूं का हमने देखा था सरवती, सोनारा, फिर हमने देखा था एक सोना और एक देखा था हीरा, और इसी में एक था कल्याण। आप ध्यान दीजिए, मैं एकदम बता रही हूँ, सौ से नाम है गेहूं के उन्नत फसलें बीज जो है वो उनके सौ से सरबती, सोनारा, सोना, सोना, सोना देख रहे हैं, सौ से है। इसमें अगर एक हीरा आ गया और ये चीजें सोना हीरा जिसके पास है वो तो कल्याणकारी होगा ही, तो ये कल्याण यानी कि ये किसकी फसलें आपके आगे गेहूं की, बाकी जो बचती है वो आपकी चावल की। नाम याद होने चाहिए इसलिए ताइयार, ताइचुंग, पैंसठ, पद्मा, पंकज, जमुना और रमी, ये किसकी है, ये चावल की है। आगे सही गलत है इन्हें देख लेते हैं।
जमींदारी प्रथा में खेतिहर मजदूरों को बहुत कम हिस्सा देता था, सही बात है, इसीलिए तो किसानों का बहुत ज्यादा हनन हो रहा था। ये पॉइंट आपका सही बना। फिर आगे दिया है खाद संरक्षण के लिए शीत घरों का निर्माण किया गया। खाद ये इसीलिए बनाया था ताकि हम फलों को, फसलों को सुरक्षित रख सके। फिर चकबंदी में किसान के खेत अलग बिखेर दिए जाते थे, नहीं, चकबंदी में जो किसान थे उनके खेतों को एक जगह इकट्ठा कर दे, बिखरे हुए खेतों को इकट्ठा किया जाता था। अगला पॉइंट है उत्तर भारत में नहरी सिंचाई का प्रमुख साधन है, ये तो सही बात है।